नमस्कार दोस्तों, आप सभी का ऑल एग्जाम लाइव पर हार्दिक स्वागत है। अपना सिंधु घाटी सभ्यता चल रहा था कि वो टॉपिक कंप्लीट हो चुका है अपना। इसके बाद में अपन स्टार्ट कर रहे हैं दूसरा टॉपिक जिसका क्या नाम है, वैदिक सभ्यता। तो आज अपन चर्चा करेंगे वैदिक सभ्यता के बारे में। तो अपन लोगों ने पढ़ा था कि सिंधु घाटी सभ्यता जो कि अपनी सभ्यता थी सबसे प्राचीन, तो जब सिंधु घाटी सभ्यता की खोज नहीं हुई थी, जब तक उसकी खोज नहीं हुई थी, तब तक अपन किसको, अपने भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता किसको मानते थे? वैदिक सभ्यता को सबसे प्राचीन सभ्यता माना जाता था कि वैदिक सभ्यता अपने भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता है। लेकिन बाद में जैसे सिंधु घाटी सभ्यता की खोज हुई, जब पता चला कि नहीं, वैदिक सभ्यता से प्राचीन सभ्यता भी भारत में रह चुकी है, और वो कौन सी थी? सिंधु घाटी सभ्यता। सिंधु घाटी सभ्यता की अपन ने विस्तृत चर्चा कर ली थी पिछले वाले लेक्चर्स में। तो अब बात करेंगे वैदिक सभ्यता के बारे में। तो वैदिक सभ्यता के बारे में बात करने से पहले अपन बात करें वैदिक सभ्यता के बारे में बात करें तो इसके अंदर अपन बात करते हैं तो देखते हैं इसके अंदर कि जो सिंधु घाटी सभ्यता थी, सिंधु घाटी सभ्यता, तो जो इसका पतन है वो लगभग लगभग 1700 ईसा पूर्व तक का हो चुका था। 1700 ईसा पूर्व तक मतलब ये सभ्यता थी कौन सी? सिंधु घाटी सभ्यता। जबकि जो वैदिक सभ्यता है ये कब से स्टार्ट होती है? लगभग 1500 ईसा पूर्व से। तो इनमें कितना गैप आ गया? 200 ईसा पूर्व का। तो सिंधु घाटी सभ्यता के जो पतन के कारण है उनमें से अपन दो तीन पतन के कारण देखते हैं कि कौन कौन सा था। तो एक तो मेके, अर्नेस्ट मेके, जिन्होंने चन्हुदड़ो की खोज की थी, और उसके साथ में जॉन मार्शल। तो इन दो लोगों ने क्या बताया कि जो सिंधु घाटी सभ्यता थी उसके पतन का कारण क्या था? उसके पतन का कारण क्या मानते हैं ये लोग? ये लोग बताते हैं कि बाढ़, कि नदियों के किनारे थी सभ्यता विकसित, तो नदियों में कहीं ना कहीं कभी ना कभी बाढ़ आई बहुत भयंकर तरीके से, और ये सभ्यता है वो पूरी की पूरी नष्ट हो गई। इसके अलावा जो दूसरे हैं जिसमें गार्डनर चाइल्ड और मार्टिन व्हीलर, ये दो लोग क्या बोलते हैं कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है उस पर विदेशी आक्रमण हुए, विदेशी आक्रमण हुए। ये किसने बताया? गार्डनर चाइल्ड और व्हीलर ने। और इन्होंने स्पेशली क्या बताया कि विदेशी आक्रमण, और विदेशी में किन्होंने आक्रमण किया? आर्य ने। आर्य लोगों ने क्या किया? आक्रमण किया। किसने बताया? गार्डनर चाइल्ड और व्हीलर ने। एक तीसरे इतिहासकार थे फेयर सर्विस, इन्होंने क्या बताया कि पारिस्थितिकी असंतुलन हो गया, पारिस्थितिकी असंतुलन हो गया। ये किसने बताया? फेयर सर्विस ने बताया। अब अपन देखें कि मैके और जॉन मार्शल क्या कहते हैं कि बाढ़ आ गई, तो ये बात भी अपने को जचती है कि भाई हाँ बाढ़ आ सकती है, नदियों के किनारे सभ्यता थी तो बाढ़ आ सकती है। ये वाली बात भी जमती है कि पारिस्थितिकी असंतुलन हो गया। पारिस्थितिकी असंतुलन में मतलब उसमें बाढ़ भी आ गई, अपना सूखा पड़ गया, अकाल पड़ गया, बला बला चीजें, तो ये भी बात जचती है। लेकिन ये वाली बात नहीं जचती। ये वाली बात इसलिए नहीं जचती कि जो आर्य लोग हैं वो कब 1500 ईसा पूर्व में आए। अगर उन लोगों ने इन पे हमला किया होता, इस सभ्यता को नष्ट किया होता, तो जो 200 साल का अपने भारतीय इतिहास में जो 200 साल का गैप है वो कैसे आता? तो ये वाली बात बिल्कुल भी सत्य नहीं है। जो सबसे ज्यादा प्रचलित है वो कौन सी है? मैके तथा जॉन मार्शल की और फेयर सर्विस की, कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो <clears throat> कालक्रम है उसके अंदर क्या है कि बाढ़ की वजह से वो खत्म हुई। आज अपन बात करेंगे अब वैदिक सभ्यता के बारे में कि वैदिक सभ्यता कैसे क्या रही। इसके अंदर बात करें वैदिक सभ्यता के परिचय के बारे में अपन बात करते हैं, तो वैदिक सभ्यता के परिचय के बारे में बात करते हुए देखते हैं अपन <clears throat> इसको दो भागों में बांट सकते हैं। एक तो क्या पूर्व वैदिक काल के अंदर जो कि 1500 ईसा पूर्व से लेके 1000 ईसा पूर्व तक का ले सकते हैं, और दूसरा क्या उत्तर वैदिक काल में जो कि 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक का। तो वैदिक काल का जो परिचय है उसमें देखें तो अगर वैदिक काल के अपने को कालक्रम पूछे कि वैदिक सभ्यता कौन से कार्यक्रम कौन से कालक्रम तक थी, तो इसका जो टोटल कालक्रम आएगा वो 1500 ईसा पूर्व से लेके कब तक आएगा? 600 ईसा पूर्व तक। 1500 ईसा पूर्व से लेके 600 ईसा पूर्व तक का कालक्रम है वो कौन सा है? वैदिक सभ्यता का है। इसमें दो पार्टों में डिवाइड कर देते हैं, एक कौन सा? पूर्व वैदिक काल में जो कि 1500 ईसा पूर्व से लेके 1000 ईसा पूर्व तक का रहेगा, और इसको क्या कहते हैं? ऋग्वैदिक काल भी कहते हैं। ऋग्वैदिक काल क्यों कहते हैं? कि इसी काल के अंदर जो सबसे प्राचीन अपना ग्रंथ है, सबसे प्राचीन वेद है वो कौन सा है? ऋग्वेद। तो इसको ऋग्वैदिक काल भी कहते हैं या पूर्व वैदिक काल। इसके बाद में बात करें तो उत्तर वैदिक काल आ जाता है। उत्तर वैदिक काल क्या 1000 ईसा पूर्व से लेके 600 ईसा पूर्व तक का हो जाता है। इसमें ऋग्वेद के अलावा जो अन्य तीन वेद थे उनकी रचना होती है। अन्य तीन वेदों में कौन कौन से हो गए? यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इन तीन वेदों की रचना होती है, वो होती है बाद में, मतलब 1000 ईसा पूर्व के बाद में। अब बात करें कि वैदिक सभ्यता ही, जैसे अपन ने पढ़ा था कि सिंधु घाटी सभ्यता है तो उसके निर्माता कौन थे, तो अपन ने पढ़ा था कि सुमेरियन लोग थे या द्रविड़ जाति के लोग थे, अलग अलग इतिहासकारों के अलग अलग मत पढ़े थे। तो इसके अंदर वैदिक सभ्यता के बारे में माने तो भाई इसके ज्यादातर जो भी इतिहासकार हैं वो एक ही बात कहते हैं। क्या बात कहते हैं कि जो वैदिक सभ्यता है इसके जो निर्माता हैं वो कौन है? आर्य हैं। अब आर्य शब्द का अर्थ क्या होता है? आर्य शब्द का अर्थ होता है श्रेष्ठ।
आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? श्रेष्ठ। और ये जो श्रेष्ठ है, अर्थ है, वो मतलब वर्ण के आधार पर, जाति के आधार पर या ना कि पैसे के आधार पर था। ये श्रेष्ठ है वो किस आधार पर था? भाषागत आधार पर, भाषागत शैली के आधार पर, भाषागत शैली के आधार पर क्या था? श्रेष्ठ, मतलब आर्य, क्योंकि ये भाषा, इनकी जो भाषागत जो शैली थी वो श्रेष्ठ थी, इसलिए इनको क्या कहलाते थे? ये आर्य लोग कहलाते थे। अब बात करेंगे ये आर्य, अब जी आर्य थे, अगर यहाँ के होते, अगर प्रॉपर भारत के होते, तो जो सिंधु घाटी सभ्यता सत्रह सौ पचास, सत्रह सौ ईस्वी पूर्व में खत्म हो गई, उसके बाद से दो, दो सौ साल का जो गैप है वो नहीं आता। तो इसमें बात करेंगे कहीं ना कहीं बाहर से आए होंगे अपने भारत में।